Question पहली नेजर में काफी complicated नेजर आ रहा है, है ना? लेकिन थोड़े से observation सोचिए, कुछ आपने कुछ किया है पहले, सोचिए कि पहले आप लोग क्या करते थे? अगर आप से पूछा जाए कि x की power 5 का differentiation क्या होगा? तो जाहिर सी बात x की power 4 order में आएगा, ना? एक कम में आएगा, क्योंकि nxn-1 होता है, अगर आप से पूछा जाए कि x की power 10 का differentiation क्या होगा? तो आप क्या कहोगे? x की power 9 की order का होगा? Similarly, अगर इस चीज को reverse किया जाए और कहा जाए कि 1 upon x की power 5 का differentiation क्या होगा? तो पता है, 1 upon x की power 6 हो जाएगा, एक power denominator में बढ़ गई, वही quantity जब x की power 5 numerator में हुआ करती थी, तो उसका differentiation क्या था? x की power 4, लेकिन अगर 1 upon x की power 5 है, तो उसका integration, उसका जो differentiation होगा, वो 1 upon x की power 6 हो जाएगा, मतलब denominator में quantity है तो उसका power बढ़ रहा है, तो इस से आपको inspiration मिलना चाहिए है न, कि अगर x की power नीचे 1 upon x की power n है, और उसका differentiation सोचे हम, तो x की power n प्लस 1 होगा, एक ज़्यादा power होगी, चलिए यह थोड़ा आपको संसात में observe करोगे, x की power n यहां से हम बाहर कर लेते हैं हैं तो क्या हो जाएगा? x into x की power n, यहां common करने का मतलब होता है कि जितने term से common कर रहे हैं आप, वो सब divide होंगे, जो चीज आपने common किया है उस चीज से, तो x की power n से divide हो गया है, dx, यह क्या हो गया? सेम quantity है, division 1 हो गया इसका, अब यह आ गया, अब देखें यहां पर क्या हो गया? सेम base है, power add हो जाएगी, तो आप यह लिख सकते हो, x की power n प्लस 1, और हम इसी की बात कर रहे थे, कि अगर आप 1 upon x की power n का differentiation सोच रहे हैं, तो वो 1 upon x की power n प्लस 1 आएगा, इसका मतलब थोड़ा और rearrange करके लिख दे, तो it could be written as a 1 upon x की power n प्लस 1, dx, over 1 plus 1 by x की power n, ठीक है? अगर आप इसको fx सोचते हो, that means, यहां rough हम आप वो work कर दे रहे हैं, यह आपका observation है, कि अगर आप d by dx of क्या सोचते हो, 1 plus 1 by x की power n, तो यह 1 का 0 हो जाएगा, और इसका क्या हो जाएगा? प्लस d by dx of 1 by x की power n का मतलब x की power minus n, और यह कितना आने वाला है? that comes out to be minus n, x की power minus n minus 1, मतलब denominator में लिखेंगे इसे, तो x की power n plus 1, इसका मतलब अगर यह fx है, तो यह fx होते होते रहे गया, क्या adjust करना पड़ेगा? there is a constant minus n, minus n अगर आप multiply कर लो यहाँ पे, और यहाँ पे divide कर लो, minus n, तो यह आपका fx है, तो यह denominator, numerator आपका क्या हो गया? f dash x, और यह कौन सी form हो गई? f dash x upon fx, और उसका answer क्या होता था? यह तो बाहर रहे गई, log of mod fx, मतलब 1 plus 1 by x की power n, plus indefinite cost and c, ठीक है? अब यहाँ पे LCM लेना चाहिए, ले लीचे, क्या हो जाएगा यह? इसको rearrange करके लिखना चाहते हैं, तो that could be written as a, यह आपका rough work है, यह दिखाने की जो रत नहीं है copy में, या exam के paper में, log of x की power n, plus 1 over x की power n, plus c, that is your final answer.